ओम नमस्ष श्वाय श्वागत है आप सभी का मेरे भक्ती भावना यूट्यूब चनल पर दोस्तों आज मैं आपको अक्यत रतिया के बारे में जानकारी दूँगा इस बार अक्यत रतिया पर बहुत बड़ा योग बन रहा है अक्यत रतिया के दिन देव गुरू ब्रस्पती महा योग बना रहे हैं जो कि 500 साल के बाद में ऐसा योग देव गुरू ब्रस्पती अक्यत रतिया वाले दिन बना रहे हैं दोस्तों आज के दिन सात रासिया हैं जो बेहदी बागिसाली जिनकी जानकारी मैंने पहले विडियो में दी थी अब मैं आपको विश्तार से बताऊंगा कौन-कौन सी रासिया इस दिन बेहदी बागिसाली रहने वाली है और आगया तरतिया से ले करके आगे कई सालों तक आ बहुत ज्यादा सुभ रहीगा अब मैं आपको जानकारी दूंगा ये राशियां सीग्री ही पुत्रवान और धनवान होंगे सबसे पहली है मेश राशी दोस्तों मेश राशी का योग बहुत ही अच्छा है मेश राशी के अंदर तीन क्रहन की युति बन रही है इसलिए मेश राशी भागिसाली राशियों में से हैं सीग्री ही पुत्र का लाव धन का लाव और बिंग्र कोई कारियों में सपलता मिलना शुरू हो जाएगी में दूसरी रासी है ब्रसव रासी जिसका योग बहुत अच्छा है ब्रसव रासी वालों को सपलता मिलीगी संतान का धन का लाव है कार्यों में सपलता है मिलना अभी से शुरू हो जाएंगी और धीरे धीरे आप बहुत ज़्यादा तरक्की करोगी कुछ बातों को आप इसे शूफ से ध्यानवी रखना है जल्द बाजी में कोई भी कार आपको नहीं करना है तीसरी रासी है मित्षुन रासी भागिसाली महा भागिसाली आप रासी कह सकते हैं जिसका यूग बहुत ही अच्छा है बुद्ध बहुत ही अच्छी इस्तिती में रहने वाले हैं जो आपके लिए ब्योपार इस्तिती के लिए और नोकरी के लिए वस्वास्त के लिए बहुत ही अच्छा समय रहने वाला है और संतान का शुक भी आपको मिलेगा बिद्यार्तियों को भी बिद्याक्यत्र में लाम मिलेगा और साथ ही कारोबारियों को तो बिशेश लाम मिलना ही है अगली राजी है करकरासी बेहदी भाग्यसाली रहने वाली है करकरासी पर देवगुरू ब्रस्पति की उच्चे दिरश्टी है और देवगुरु ब्रस्पति की जब उच्छे दिरश्टी हो तो इंसान के प्रतेकार बनने शुरू हो जाते हैं हर प्रकार के कारियों में सफलता आती हैं जीवन वारे सारी समस्याइं दूर हो जाती हैं वही अगर आप काउंट करोगे तो देवगुरु ब्रस्पति आपके बहुत ही अच्छे स्थान में बैटे हुए जो आपको माला माल करेंगे पुत्रवान मनाएंगे अगली रासी है सिंग रासी तोला रासी धनु रासी और कुम रासी ये रासियां हैं जो बेहती भागे साली रहने वाली हैं इन रासियों का योग बहुत ही अच्छा है दोस्तों इस दिन हनमान जी का चोला सभी रासी वालों को चड़ाना है हनमान जी का चोला जरू चड़ाएं सिंदूर का चोला हनमान जी को नेवे दियर पड़ करें चूरवे का भोग लगाएं खीर का भोग लगाएं इस दिन माता लच्छमी की पूजा जरू करें घर में कोई न कोई चीज खरीद करके जरूर ला करके रखें जिस से आपको विश्य इसलाम मिलेगा और आपकी मनुकामना पूरी होगी। इस दिन योग बहुत अच्छे वरना है, सभी रासी वाले उपाए करें, सभी रासी वालों की मनोकामना पूल होगी, वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ओम नमस्वाए